नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप lock screen Par Apna Naam इस टाइप से कैसे लिख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी लॉक स्क्रीन पे यहाँ पे टाइम और वो डेट वगैरह तो बता ही रहा है, साथ में मेरा नाम भी लिखा है। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इसके लिए आपको कोई वॉलपेपर पे नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसको आप कैसे करेंगे, इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, ठीक है। और जब आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएंगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा नीचे की ओर करिए स्क्रॉल, और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ये वाला, always on display and lock screen. आप इस पर करिए क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे आप नीचे की ओर थोड़ा स्क्रॉल करिए। नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट का। आप इस पर करिए क्लिक। इस पर जब आप क्लिक करेंगे लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट पे, तो यहाँ पे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, जिसमें आपको नीचे एक ऑप्शन दिखेगा लॉक स्क्रीन ओनर इन्फो का। आप इस पर करिए क्लिक। इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको लिख देना है अपना नाम, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने अपना नाम लिख दिया। अगर आपको कुछ और भी लिखना है तो आप वो लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। मान लेते हैं हमने अपना ही नाम लिख दिया यहाँ पे। और उसके बाद आपको यहाँ पे ये दिखेगा option show signature on the lock screen, आपको इसको भी ऑन कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको ओके करके सेव कर देना है। अब जब ओके करके सेव करेंगे उसके बाद आपकी लॉक स्क्रीन पे जो है आपका नेम इस टाइप से दिखाएगा, जो भी यहाँ पे आपने लिखा होगा। तो I hope कि आपकी इस वीडियो से हेल्प हुई होगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।